हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैंने दोस्तों आपको पता है, जिस भाई ने मेरा वीडियो नहीं देखा है, मैंने फुल डिटेल्ड फ्रेम्स पे वीडियो बनाना सिखाया है अपने एक वीडियो में। जिसने भी वो वीडियो नहीं देखा है वो मेरे चैनल पे जाए और वो वीडियो देख ले। दोस्तों मैंने इस पे एक सिंपल तरीका दिखाया था कि हम किस तरह फ्रेम्स बना सकते हैं। आज इस वीडियो में और एक तरीका है जो है फ्रेम बनाने का, वो मैं आपको दिखाऊंगा। आप फिर खुद ही देख लेना कितनी फ़र्क होती है इस फिंगर जॉइंट वाले फ्रेम में और जो फ्रेम मैंने सिखाया था। मैं हमेशा आपको दिखाता हूँ जो सिंपल तरीका होता है, और आज और एक तरीका मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह हम फ्रेम बना सकते हैं। दोस्तों बी स्पेस मस्ट है, जितने भी Beekeeper फ्रेम्स पे काम करते हैं फिर आपके बीच टेढ़ा छत्ता नहीं बनाएंगे। आप ये वीडियो पूरा देखिए। दोस्तों हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। अगर आप भी फ्रेम बनाना चाहते हो तो ये भी एक तरीका है बी फ्रेम बनाने का। इस तरह से आप फिंगर जॉइंट लगा सकते हो यहाँ पे, ये मजबूती बनती है फ्रेम की। ये इस फ्रेम को जब हम इस तरह फिंगर जॉइंट बनाते हैं इस फ्रेम की, तो इसकी मजबूती जो है वो काफ़ी ज़्यादा बन जाती है। तो एक तरीका है, इस पे सीधा रखने रखते हैं, फिर बीस स्पेस इधर लगाते हैं चार एम एम, इधर चार एम एम, तो यहाँ इसी में से बीस स्पेस निकलती है। आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ से इसको काटना होता है, यहाँ से भी फिर ये थोड़ी सी लकड़ी बाहर निकालनी होती है और बाईस एम एम इसके बीच में आ जाता है। फिर इस तरह से ये फ्रेम तैयार होता है, आप देख सकते हो। तो ये मैंने यहाँ तक थर्टी एम एम रख दिया है चौड़ा, यहाँ से ये कम होता जा रहा है और बॉटम बार भी कम लग रहा है बीस एम एम का, ये बाईस एम एम का। इस तरह से भी आप फ्रेम बना सकते हो। फिर रहती है वायरिंग, वायरिंग आप तीन लगा सकते हो, यहाँ एक होल, यहाँ एक और नीचे और एक। आप देख सकते हो किस तरह ये बनता है। अगर आप एक ही किल फिर लगाओगे तो फिर भी ये मजबूत बनता है। आप देख सकते हो दोस्तों, ये जो फ्रेम मेरे हाथ में है ये मैंने अभी एक तैयार किया है, तो आप दोस्तों के साथ मैंने सोचा शेयर करूं। तो इस तरह भी आप बना सकते हो घर पे। इसके लिए टेबल सा की ज़रूरत नहीं है। बस आपको दोस्तों जब आप साइड बार तैयार करोगे, ये साइड बार, फिर आपको यहाँ से भी एक कट मारना है, यहाँ से भी एक कट, ये चार एम एम रखना है, ये चार एम एम। फिर आपको जो आपके पास जो चोर चोरची होती है जो आपको बाज़ार से मिल सकती है, तो यहाँ से आपको इससे ये लकड़ी बाहर निकाल देनी है, यहाँ कट, यहाँ कट। फिर इसके बीच में से ये टॉप बार आता है, तो आप देख सकते हो किस तरह ये फिक्स होता है। इसको कहते हैं फिंगर जॉइंट। फिंगर जॉइंट आप लगा सकते यहाँ भी आप ये कट दे सकते हो इस वाले साइड बार को, फिर ये इसके अंदर डाल देना है। अगर आप ये नहीं करोगे तो कम से कम ये भी कर सकते हो आप दोस्तों। आप देख सकते हो बीस स्पेस इसी में से है, ना साइड से लगाना है, ना एक तरीका है और एक ये एक तरीका है, ये भी एक तरीका है। इधर से भी स्पेस रखते हैं, इधर से आप देख सकते हो इसमें भी बीस स्पेस है, लेकिन इसमें ये जो फिंगर जॉइंट है ये नहीं है और इसमें मैंने फिंगर जॉइंट निकाल दिया है। आप देख सकते हो दोस्तों फिंगर जॉइंट किस तरह लगाते हैं हम। इसी तरह अगर आप कोई एक फ्रेम ये बनाओ आप दोस्तों, आपको ये फिर यही फ्रेम्स अच्छे लगेंगे, ये इससे अच्छा मजबूत होता है। तो आप ट्राई करिए, एक फ्रेम अगर आपका गलत भी होता है तो दूसरा जब आप फ्रेम बनाओगे तो आपका फ्रेम बिल्कुल अच्छा बन जाएगा। आप ट्राई करो, प्रैक्टिकल से इंसान सीखता है और जितना खुद प्रैक्टिकल से सीखता है इतना कोई नहीं सिखा सकता आपको। अलबत्ता गाइडेंस ज़रूरी है। मैं भी अभी कुछ कोई परफेक्ट नहीं होता है, सब सीखते हैं दोस्तों। इस तरह से आप ये फ्रेम बना सकते हो। टॉप बार इसका भी तेरह इंच काट देना है, ये बाईस एम एम रख देना है। साइड बार इसका भी साढ़े सात इंच काट देना है। तो फिर ये जो ये आता है बॉटम बार इसका, इसका भी ये सेम ग्यारह इंच है। तो बीस स्पेस आठ एम एम, ये हिस्सा यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है, ये इसकी चौड़ाई जो है ये थर्टी एम एम है, ये बाईस एम एम, ये थर्टी एम एम। तो इस तरह आप ट्राई कीजिए दोस्तों, आपका फ्रेम जो है वो बहुत ही अच्छा बनेगा।
Audio Jungle.